ॐ नमः सिद्धेभ्यः। तिर्यणि खग्गिणाये रुतारी मोहि सिर सिरेणि बिहु आयरी राउ पसियो परवादीण्यो भव्ये जी लोये। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वज्झायाणं नमो लोये सव्यशाहुणं। बोले अनंत अनंत परमेष्टि भगवान की, आदिब्रह्म आदिनाथ भगवान की, वर्तमान शासन महावीर भगवान की, आचार्य श्री एक सौ आठ कुंद कुंदेव स्वामी महाराज की, आचार्य गुरु श्री एक सौ आठ विश्व सागर जी महाराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की।
बोलो श्री एक सौ आठ मुनि श्री Arijit Sagar ji maharaj की जय।
बंधु, विगत कई दिनों से हम सम्यक दर्शन के बारे में समझ रहे हैं और सम्यक दर्शन के आठ अंगों में आज अंतिम अंग प्रभावना अंग, जिसके पास सात अंग हैं उसी के पास छः आठवां अंग आएगा। प्रभावना अर्थात धर्म की प्रभावना करना, जैसे बने तैसे। आचार्य अमृतचंद स्वामी महाराज पुरुषार्थ सिद्धि उपाय में कह रहे हैं, आत्मा प्रभावियो रत्नत्रय तेजसा दान तपो जिन पूजाति स्याहा। आत्मा की प्रभावना करना है तो रत्नत्रय को प्राप्त करो। बाहर के पद कितने भी प्राप्त कर लोगे आप, बाहर की डिग्रियां, बाहर की धन संपत्ति कितना भी आप अर्जन कर लो, उससे आपका आत्मा कल्याण नहीं होगा। आप करोड़पति हैं, अरबपति हैं, खरबपति हैं, कितना भी धन पैसा है आपके पास, कितना भी आपका पद है, शोहरत है, दबदबा है, इससे आपकी आत्मा की कोई प्रभावना नहीं होगी। या यदि आत्मा की प्रभावना करनी है तो रत्नत्रय तेजसा, रत्नत्रय के तेज से, यानी रत्नत्रय को प्राप्त करो। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, इन तीन रत्नों को जो प्राप्त कर लेता है वो गरीब होकर भी अपनी आत्मा की प्रभाव कर लेगा। हमारा धर्म पैसे वालों का धर्म नहीं।
कि जिसके पास जितना धन होगा वो उतना बड़ा धर्म कर सकता है। नहीं, पैसे वाला सौधर्मेंद्र सबसे ज़्यादा संपत्तिशाली हो गया, चक्रवर्ती सबसे ज़्यादा संपत्तिशाली हो गया, तब भी उसको झुकना किसके सामने पड़ता है? एक गरीब व्यक्ति भी, गरीब का बच्चा भी, जिसके यहाँ कुछ भी नहीं खाने को, ऐसा व्यक्ति का बालक भी यदि दीक्षा ले ले, मुनि बन जाए। जिस व्यक्ति के घर में ज़्यादा कुछ भी नहीं है, सुबह शाम कमाता है खाता है, ऐसा व्यक्ति है, उसका कोई बालक यदि दीक्षा ले ले, वैसे वो व्यक्ति किसी के पास जाए तो सम्मान को प्राप्त होगा क्या? कोई व्यक्ति के घर में संपदा नहीं है, आप देखते हैं कि जिसके घर पास पैसा नहीं है, यदि आपके घर आए तो आप उसे बाहर बिठा दोगे, या घर के बाहर से गेट से आप उसको विदा कर दोगे, या ऐसा दिखाओ जैसे आप उसके ऊपर बहुत एहसान कर रहे हो। सौ रुपये भी दोगे, पाँच सौ रुपये भी दोगे तो ऐसा लगेगा जैसे आप उसको भी फील कराओगे कि देख तू गरीब है और हम अमीर हैं। हम फील कराते हैं दूसरे को, यदि हमारे पास पैसा और दूसरा यदि गरीब है तो हम एहसान जताते हैं, फील कराते हैं कि देखो तुम गरीब हो, हम अमीर हैं, हम तुम्हारे ऊपर कितना एहसान कर रहे हैं। यदि हम नहीं होते तो तुम्हारा कौन खिलाता, तुम्हें कौन पिलाता, तुम्हें कौन रखता, फिर किसके पास जाते तुम। इस तरह से हम क्यों पैसे का हमारे पास अभिमान रहता है तो हम पैसे के माध्यम से समझते हैं गरीब व्यक्ति तो छोटा ही व्यक्ति है, और यदि वो कोई गलती कर दे तो चिल्ला भी हम गुस्सा भी कर देते हैं, कभी उसका सम्मान नहीं करते, कभी ऐसे नहीं आओ आओ, उसके पैर तो धोगे कभी नहीं धोगे, उसके पैर, उसके पैर पड़ोगे क्या कभी, चरण छुओगे उसके नहीं छुओगे, चाहे बुजुर्ग भी क्यों ना हो। गरीबी में भाषा भी बिगड़ जाती है, अमीर व्यक्ति की भाषा भी गरीब व्यक्ति को देखकर बिगड़ जाती है। समवयस्क हो तो भाषा, बुजुर्ग हो तब भी भाषा, ऐसा नहीं कि कोई गरीब बुजुर्ग है तो आपकी भाषा अच्छी निकले, तब भी ये बूढ़ा इधर बैठ, यहाँ से हट। व्यक्ति के पैसे देखकर भाषा निकलती मुंह से। यदि कोई बहुत बढ़िया, अरे साहब आओ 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 बैठो, ये कैलाश जी कहेंगे आओ आओ बैठो बैठो बैठो, दूसरा है बैठ जाओ वहां जगह है वो, वो टेबल है कुर्सी है बैठ जाओ। जैसा व्यक्ति होता है वैसी आपकी भाषा निकलती नहीं निकलती। व्यक्ति जैसा होता है वैसी आपके मुख से भाषा निकलती है। आपका अपना खुद का है तो भाषा अलग निकलती है, मायके से व्यक्ति आता है तो भाषा अलग आती है, और ससुराल का व्यक्ति घर आता है तो भाषा अलग निकलती है। प्रसन्न जी, मायके से तुम्हारी बहन आएगी तो अलग भाषा निकलेगी, ससुराल से नंद आएगी तो भाषा अलग निकलेगी, स्वयं की माँ आती है तो भाषा अलग निकलती है, उसी घर में जब सास आती है तो भाषा अलग निकलती है। व्यक्ति को देखकर भाषा चेंज हो जाती है, व्यक्ति को देखकर सम्मान चेंज हो जाता है। एक ही परि एक ही पिता की दो या तीन बेटियां हैं, तीनों का एक सा सम्मान नहीं करता पिता। जैसा दामाद होता है वैसा सम्मान करता है। दामाद पैसे वाला है खूब तो सम्मान भी उसी तरह का किया जाता है। दामाद मध्यम है तो उसी प्रकार का सम्मान होता है, और दामाद कमजोर है, गरीब घर का है, तो उतने ही रुपए के कपड़े लाते हो। फिर अच्छा पैसा वाला दामाद है तो दस हजार रुपए से कम के कपड़े नहीं लाओगे, टीका भी करोगे तो पांच हजार से कम का नहीं करोगे। और मध्यम वर्गीय है तो ये इक्कीस सौ रुपये कर दो, और गरीब है पांच सौ का टीका कर दो। जैसी हैसियत हमें सामने वाली देती है वैसा हमारा सम्मान बढ़ता है। तो कह रहे हैं जगत में पैसे से तो आप अगर देखा जाए तो जो पैसे वाला तो अभिमान में रहता है और कभी छोटे का सम्मान नहीं करता। लेकिन यदि वही छोटा व्यक्ति जिसको खाने का भी नहीं था और आप जिसको पूछते भी नहीं थे, यदि वो रत्नत्रय को प्राप्त कर ले, यदि वो श्रीपाल जी रत्नत्रय को प्राप्त कर ले, मुनि बन जाए, वही आप जो उसको देखना पसंद नहीं करते थे, जिससे अपने पैर साफ करवाते थे, जूते साफ करवाते थे, पैर धुलवाते थे, आप खुद ही उसके पैर धोने लगोगे। जिसके आने पर गरीब था तो आप आए कहते चल एक काम कर, हमारे घर की ये सब झाड़ू लगा दे और जूते साफ कर देना, चप्पल साफ कर देना सबकी, और पानी ले आना, मेरे पैर धो देना, थोड़ा गर्म पानी लेके आ जाना और मेरे पैर धुला देना। मतलब जब उसके बाद धन संपत्ति कुछ भी नहीं थी तो जिस व्यक्ति, और आपके पास बहुत संपत्ति थी तो आप उसी व्यक्ति से अपने पैर धुलवा रहे थे, अपने जूते साफ कराते, घर में पोछा झाड़ू लगवा रहे थे। और जब वही व्यक्ति रत्नत्रय को प्राप्त कर लेता है तो आप कितने भी पैसे वाले रहे हो, कितने भी संपत्तिशाली रहे हो, चक्रवर्ती का वैभव भी क्यों ना आपके पास हो, लेकिन वो सब वैभव उस रत्नत्रय के सामने फीका पड़ जाता है। कितना महत्व है उस रत्नत्रय का, सोचो आप। कुछ किया नहीं, कुछ कमाया नहीं, कुछ भी नहीं किया, तब भी आप छोटे, इतने बड़े होकर भी आप छोटे हो गए, चक्रवर्ती होकर भी आप छोटे हो गए, सौधर्मेंद्र होकर भी आप छोटे हो गए।
आत्मा प्रभावनी हो रत्नात्रय तेजसा। इसलिए अपनी आत्मा की यदि प्रभावना करनी है और यदि अपने आप को बड़ा बनाने का शौक है, लोगों से पूजा कराने का शौक है, सब मुझको स्थान दें, सम्मान दें, यदि ऐसा भाव मन में आता है तो आचार्य कह रहे हैं आत्मा प्रभावनी रत्नात्रय तेजसा, रत्नात्रय का तेज प्राप्त कर लो, आप सबसे बड़े हो जाओगे, सबसे बड़े। अब कोई आपके ऊपर नहीं, ना राजा, ना महाराजा, ना चक्रवर्ती, ना इंद्र, ना प्रतिंद्र। बताओ कौन है साधु के ऊपर? कौन है? कौन कौन ऑर्डर चलाएगा साधु के ऊपर? सबसे बड़ा पद है इस मनुष्य पर्याय का। ये कह दें कि चारों गतियों का, चाहे अब तिरंच और उसमें तो बनते नहीं है, तिरंच गति में पांचों गुण स्थान से आगे नहीं जाते तो सिर्फ अणुव्रती तक होते हैं, नार की चौथे गुण स्थान से आगे नहीं जाते, देव चौथे गुण स्थान से आगे नहीं बढ़ सकते, मनुष्यों मनुष्य सबसे आगे बढ़ सकते हैं तो सात छठवें सातवें और फिर उसके बाद चौदह गुण स्थान तक जा सकते हैं। तो सबसे उत्कृष्ट पद कोई है मनुष्य पर्याय का, मुनि पद है। इसके बाद फिर कोई पद नहीं, फिर सीधा अरिहंत। आचार्य उपाध्याय ये व्यवस्थाओं के पद हैं, आचार्य उपाध्याय पद ये व्यवस्थाओं के पद हैं, व्यवस्था संभालने के पद हैं। आचार्य उपाध्याय भी मुनि होते हैं, उनके भी वही अट्ठाईस मूल गुण होते हैं, एक्स्ट्रा छत्तीस और एक्स्ट्रा पच्चीस इसलिए क्योंकि उनको व्यवस्थाएं संभालनी है, इसलिए व्यवस्था के गुण हो गए। बाकी तीनों को नमो किसमें डालते हैं? साधु में ही डालते हैं, नमो लोय सभ्य साहुणम में। आप पढ़ते ना, चत्तारी मंगलम, अरिहंत से मंगलम, सिद्धे मंगलम, साहू मंगलम। तो साधु मंगलम में कौन आ गए? आचार्य, उपाध्याय, साधु, तीनों आ गए। नहीं तो पांच परमेष्ठी थे, अरिहंत ले लिए, सिद्ध ले लिए, मुनि ले लिए, आचार्य उपाध्याय क्यों छोड़ दिए? क्या वो मंगल नहीं है? नहीं भाई, आचार्य उपाध्याय भी साधु ही हैं, इसलिए उनको साधु मंगलन में गर्भित कर लिया। चार ही मंगल हैं, चार ही उत्तम हैं, चार ही शरण हैं। तो साहू किसमें आ गए? साधु में कौन कौन आ गए? आचार्य, उपाध्याय, साधु। क्योंकि आचार्य उपाध्याय भी क्या होते हैं? साधु ही होते हैं। व्यवस्थाओं के लिए आचार्य उपाध्याय पद व्यवस्थित किए गए हैं, बाकी मूल गुण तो उनके भी अट्ठाईस ही होते हैं। जे पहले उपाध्याय कोई सीधा नहीं बनता, आचार्य कोई सीधा बनता, पहले उसको मुनि ही बनना पड़ता है।
जो मुनि बनते हैं वही फिर आज योग्यताओं को देखकर आचार्य उनको आचार्य उपाध्याय का पद दे देते हैं। और ये सिर्फ पद ही हैं, इसलिए तो आखिरी अंतिम समय में, समाधि समय इन पदों को भी छोड़ना पड़ता है। यदि इन पदों के साथ मृत्यु हो जाए तो दुर्गति हो जाती है। आचार्य की आचार्य पद के साथ, उपाध्याय के उपाध्याय पद के साथ यदि मरण हो जाए, पद नहीं त्याग पाए, तो जैसे कि चक्रवर्ती के लिए कहा है कि चक्रवर्ती यदि अपने राज में ही मर जाए, चक्रवर्ती वैभव नहीं छोड़ पाए और राज में उसका मरण हो जाए तो नियम से नरक जाता है, दुर्गति हो जाती है।
चक्रवर्ती तो क्या मृत्यु होती है, आचार्य उपाध्याय तो त्यागी है ना,
हैं? त्यागी हैं पर परिग्रह हो गया ना, पद का,
उनका प्रिय तो नहीं है,
पद का परिग्रह हो गया, शिष्य का परिग्रह हो गया, गण का परिग्रह हो गया, समूह का परिग्रह, संघ का परिग्रह हो गया, चेतन परिग्रह, अचेतन परिग्रह। अचेतन परिग्रह धन संपत्ति राज वैभव महल मकान आदि। चेतन परिग्रह शिष्य शिष्याएं, चेला चेली, ये चेतन परिग्रह है। इसलिए भगवती आराधना में पहले स्पष्ट लिखा है, आचार्यों को अपने आचार्य पद का त्याग करना पड़ता है।
दुर्गति कैसे हो
इसलिए सभी आचार्य योग्य शिष्य को आचार्य पद सुनकर निवृत्त होकर उसी के चरणों में प्रायश्चित लेकर साधु बनकर समाधि करते हैं। जब तक आचार्य रहेंगे आचार्य का भाव बना रहेगा,
दुर्गति नहीं होती होगी,
आचार्य का भाव बना रहेगा। ये ऐसा कर रहा है, वो वैसा कर रहा है, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए, इसको वैसा नहीं करना चाहिए। आचार्य रहते ना, जैसे प्रिंसिपल रहता है, हेडमास्टर रहता है या अध्यापक रहता है, तो जब तक वो रहेगा तब तक तो उसको यही भाव आएंगे। आप देखो कोई व्यक्ति यदि रिटायरमेंट हो जाता है प्रिंसिपल से या कहीं से रिटायरमेंट, घर में भी रहता है ना, तब भी वो वैसे ही चाहता है कि बिल्कुल डिसिप्लिन में रहे, कर्नल हो जनरल हो, <laughs> तो वैसे ही तो वो भाव बना रहता है ना। यदि वो भाव नहीं छूटेगा तो संक्लेशता होगी, संक्लेश परिणाम होंगे। वो संक्लेश परिणाम से आर्त और ध्यान से नरक तिरंचायु का बंध हो सकता है।
हो सकता है।
उससे आर्त ध्यान बनेंगे तो किसका तिरंच आयु बंद होता है, रौद्र ध्यान से नरक आयु बंद होता है। तो तिरंच आर्त ध्यान से कि भैया देखो इतना मैंने इतना बड़ा संघ तैयार किया और ये कैसे मिटा दे रहा मेरे संघ को, ये तो मैंने इतने मेहनत से इतने लोगों को जोड़ा था, ये तो भगाया जा रहा है। तो इष्ट वियोग नाम का आर्त ध्यान चालू हो गया। देखो ये तो देख ही नहीं रहा, बिना देखे किसी को भी भर्ती कर ले रहा है, ये तो पूरे मेरे संघ को ही नष्ट कर देगा जिसको इसने भर्ती किया। अनिष्ट संयोग नाम का आर्त ध्यान हो गया।
तो इस तरह से आचार्य व्यवस्था है कि भैया आचार्य पद छोड़ो, दूसरे गण में चले जाओ। अपने गण में रहोगे, अपने संग में रहोगे तो देखने में आएगा। आप अपनी आंखों से अपने संग को टूटते नहीं देख सकते, आप अपनी आंखों से शिष्यों को कोई दूसरा डांटे तो नहीं देख सकते, बिना गलती कुछ भी हो तो आप नहीं देख सकते, आकुल व्याकुल हो जाओगे। शिष्य आकर कहेंगे गुरुजी हम तो अब हम नहीं मानते उनको जिसने आपने आचार्य बनाया, वो हमको अच्छे से नहीं रखते, तो वो अपनी सुनाएंगे तो आपके आर्धव परिणाम होंगे। इसलिए आचार्य पद का त्याग करके दूसरे गण में चले जाओ तो अपने गण की कोई बात ही पता नहीं चलेगी। जैसे आप तीर्थ यात्रा आप चले जाते हो घर छोड़कर, वो कोई घर से संपर्क ना रखो तो फिर घर का पता चलता है क्या कि कौन घर में लड़ाई हो रही है, पड़ोसी ने क्या कहा, पड़ोसी ने क्या नहीं कहा, कुछ भी अपने कोई टेंशन नहीं है, होती रहती है होती रही। बाद में जब यदि हम संपर्क नहीं है, पहले मोबाइल वगैरह नहीं रहते तो कोई पता ही नहीं चलता था, अब तो मोबाइल है तो पता चल जाता है घर में क्या हो रहा है। लेकिन नहीं रहता था तो अपन बस तीर्थ यात्रा पे गए तो निश्चिंत निर्विकल्प होकर जाते, ना कोई मरने का पता ना जीने का पता, कौन मरा कौन जिया, घर में कौन लड़ाई। अब तो थोड़ी सी कोई घर में लड़ाई होती, फोन सीधा तुम्हारे पास आता है, पापा वो घर में लड़ाई कर रहे हैं, हम तो हम नहीं रहेंगे घर में, अब तुम यहाँ टेंशन में हो। अरे अब तुम बदना करो कि उनकी टेंशन लो। अब तुमने बेटी की शादी कर दी श्रीपाल जी, अब बेटी की शादी कर दी और अब आप आ गए तीर्थ, और सोचे चलो अपने तो गंगा स्नान नहाया, अब तीर्थ यात्रा करेंगे, बेटी की शादी हो गई और आप गए शिखर जी की वंदना कर रहे, तभी फोन आ गया, वो कह रही बेटी पापा मैं नहीं रहूंगी, मैं तो घर वापस आ रही हूँ, मैं तो मुझे तो यहाँ मन भी नहीं लग रहा और ये मैं तो तलाक लेना आई। अब तुम बेचारे तीर्थ यात्रा तो गई काम से, अब तुम टेंशन में लगे, अब टेंशन में हो। अब अभी तो तुम ये सोच रहे थे कि चलो बेटी की शादी करी तो गंगा नहाए, अब आराम से तीर्थ यात्रा करेंगे, साधु सेवा करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन एक फोन आ गया मोबाइल पे, पापा हम नहीं रहेंगे अब इस घर में। अब पापा टेंशन में, मैं कल ही आ रही हूं, अभी टिकट कराओ मेरी। तो तो पहले जब साधन नहीं थे तो क्या रहता था, अब कर दिया, अब वो जब बेटी आएगी घर वापस तब पता चलेगा क्या हुआ ससुराल मायके में। हाँ शांति से रहेगी, बात कुछ नहीं होती, थोड़ी लड़ाई होती, थोड़ी लड़ाई सहन नहीं होती तुरंत फोन घर में कर देते हैं। और वहीं नहीं होते फोन तो क्या होता है, वहीं लड़ाई थोड़ा ले रो लिए कर लिए, फिर सोए मना लिए तो ठीक ठाक हो गए, वे तो सोए मना लिए ठीक ठाक हो गए, आप टेंशन में रह गए। होता यही है, माए ससुराल में बेटी की लड़ाई हुई, उसने तुरंत इधर लड़ाई हुई तुरंत गुस्से गुस्से में फोन कर दिया, अब उसने तो कुछ भी बोल दिया तुमको, तुम हो गए टेंशन में। थोड़ी देर बाद उसका पति आया, उसने थोड़ा मना लिया, घुमा लिया, फिरा लिया, अब वो तो दोबारा मिल गए वापस, तुम टेंशन में रह रहे कि देखो मेरी बेटी दुखी है।
और पहले साधन नहीं थे, संपर्क नहीं थे, तो भाई होता रहता था, निपटता रहता था, आप तक पता नहीं चलता था। आप तक आपको जब घर में आती थी तब तक मुंह ठंडा हो गया, तो वैसे कुछ नहीं कहना था। तो इसलिए कहा कि जब एक जिस जहां पर हम पले बड़े हैं या जहां पर वो हुई है, यदि वहां पर रहते हैं तो संक्लिष्टताएं ज़्यादा होती हैं। इसलिए कहा कि संग छोड़ दो, दूसरे संग में जाओ। तुमने इतना बड़ा संघ तैयार किया है, इतने शिष्य शिष्याएं तैयार करें, तो अपने साथ में देखोगे तो उनको टूटते हुए, रोते हुए, बिलखते हुए, तुम बीमार होगे तो उनकी त, उनको दुख होगा। इसलिए संग छोड़ो, दूसरे संग में जाओ, वहां पर राग नहीं है किसी को आपसे, इसलिए कोई आपसे कुछ सुनाएगा ही नहीं अपनी, क्योंकि आप तो परगण के हैं, परगण के हैं, इसलिए वहां पर भी छोड़ना पड़ता है, दूसरे संग में जाना पड़ता है। तो कह रहे हैं कि सबसे उत्कृष्ट पद कोई है तो साधु पद है, रत्नात्रय है। जिसने रत्नात्रय धारण कर लिया है, रत्नात्रय को आत्मा प्राप्त कर लिया है, उसने अपनी आत्मा की प्रभावना कर ली, अब उसे जगत की प्रभावना करने की जरूरत नहीं है।